नमस्कार किस्तान भाईयों कृश्वाय मंडी अपडेट्स में एक बार फिर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं मेरा नाम है क्रतेक और चली जान लेते हैं कि 29 दिसंबर को महरास्ट की मंडियों में क्या रहे फसलों के दाम तिरुबात करते हैं बाजरे से मेला गाओं की मंडी में बाजरे के दाम थे 1900 रुपए पैथान की मंडी में थे 2656 रुपए पूने की मंडी में थे 3050 रुपए उड़त के दाम पूने की मंडी में थे 8500 रुपए कारंजा की मंडी में थे 3800 रुपए जलगाओं की मंडी में थ थे 4,000 रुपए वसीम की मंडी में थे 5,000 रुपए हिंगोली की मंडी में थे 5,025 रुपए और तुलजापुर की मंडी में थे 5,000 रुपए बात करें मूं की तो वसीम की मंडी में मूं कदाम थे 5,800 रुपए पुने की मंडी में थे 10,600 रुपए मेलागाओं की मंडी में थ थे 1825 रुपए और हिंगोली की मंडी में थे 3540 रुपए कपास कदाम हिंगोली की मंडी में थे 8120 रुपए रेला गाउं की मंडी में थे 8800 रुपए देलू गाउं की मंडी में थे 8550 रुपए बात करने लेसुन की तो शीरामपुर की मंडी में लेसुन कदाम थे 2000 रुपए पूने की मंडी में थे 3,250 रुपए, भुसावल की मंडी में हैं 5,000 रुपए. चैने के दाम पूनी की मंडी में थे 5,750 रुपए, कारंजा की मंडी में थे 3,750 रुपए, जलगाओं की मंडी में थे 9,600 रुपए, वसीम की मंडी में थे 4,400 रुपए, गंगा खेड की मंडी में थे 4,500 रुपए बात करते हैं मक्के की तो पूने की मंडी में मक्के कदाम थे 2000 रुपए मेला गाओं की मंडी में मक्के कदाम थे 1550 रुपए पैठान की मंडी में थे 1388 रुपए तामाटर के दाम कोलापूर की मंडी में 2250 रुपए श्रीरामपूर की मंडी में थे 2550 रुपए कमलेश्वर की मंडी में थे 1615 रुपए पूने की मंडी में थे 2100 रुपए कमाटी की मंडी में थे 1900 रुपए कड़त की मंडी में थे 3500 रुपए प्यास कदामों की बात करें तो कोलापूर की मंडी में प्यास कदाम थे 1400 रुपए, मुंबई की मंडी में थे 2650 रुपए, श्रीरामपूर की मंडी में थे 1650 रुपए, सतारा की मंडी में थे 2400 रुपए, कड़त की मंडी में थे 3000 रुपए, भुसावल की मंडी में थे 1000 रु किसान बाइओं ये थे आज के महारास्ट के मंडी अपडेट्स इसी तरह के और अपडेट्स के लिए बने रहे हैं क्रिशिफाय के साथ धन्यवाद किसे लबेगा हैं